Bah के तीर्थधाम बटेश्वर मार्ग पर मनत आश्रम के पास यात्रियों से भरे दो टेम्पो में आमने सामने से भिड़ंत हो गई। एक महिला की मौत हो गई, दर्जन भर यात्री गंभीर घायल हो गए।
पथौली स्थित राजकीय संप्रेक्षण गृह में पूर्व में अपर जिला जज एवं जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के सचिव डॉक्टर दिव्यानंद द्विवेदी के निरीक्षण के दौरान खाने में कीड़े मिले थे, लेकिन दी गई हिदायत के बाद से खाने की गुणवत्ता में सुधार हुआ है। अपर जिला जज ने राजकीय संप्रेक्षण गृह, बाल शिशु गृह सदर और नारी निकेतन का निरीक्षण किया। एडीजी का कहना है कि पिछले दिनों निरीक्षण के दौरान राजकीय संप्रेक्षण गृह में किशोरों ने शिकायत की कि दलिए और खाने में कीड़े निकल रहे हैं। अपर जिला जज डॉक्टर दिव्यानंद द्विवेदी का कहना है कि राजकीय संप्रेक्षण गृह में खाने की गुणवत्ता में सुधार हुआ है, पनप रही गंदगी को भी दूर किया गया है। इसी तरह बाल शिशु गृह और नारी निकेतन की व्यवस्थाओं में सुधार हुआ है। बाल शिशु गृह के बच्चों का सरस्वती विद्या मंदिर में एडमिशन कराया गया है। कैब से बच्चों को स्कूल पढ़ने के लिए भेजा जा रहा है। राजकीय संप्रेक्षण गृह में रह रहे किशोरों को शिक्षा ग्रहण कराने के साथ रोजगार परक भी बनाया जा रहा है। मोबाइल रिपेयरिंग का प्रशिक्षण दिया जा रहा है, जिससे छूटने के बाद अपना कार्य कर सकेंगे। किशोरों का कंप्यूटर का भी प्रशिक्षण दिया जा रहा है। एडीजे का कहना है कि नारी निकेतन में करीब पाँच महिलाएं रह रही हैं। महिलाओं ने कोई शिकायत नहीं।